नमस्कार दोस्तों, कमर्शियल Wheels चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि लैंडस्लाइड एक बहुत ही ज़्यादा खतरनाक सिचुएशन होती है, वहाँ पे हम कैसे ड्राइव करें, वहाँ पे हम गाड़ी कैसे निकालें, कैसे चलाएं, क्या स्टेप्स रहते हैं, क्या क्या हमें वहाँ पे चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए, तो हम एक इस वीडियो में सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो अब इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें एंड शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो पहले यहाँ पे जो स्टेप आता है वो ये है कि नदी, घाटी या फिर गहरे इलाकों में जाने से आप बचें। तो वहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ों का ध्यान रखना है कि पानी का लेवल एकदम से यहाँ पे बढ़ तो नहीं रहा या फिर कम तो नहीं हो रहा, तो उन चीज़ों से आप सावधान रहें। गहराई वाले इलाकों में वाहन चलाना यहाँ पे आप अवॉइड करें, क्योंकि वहाँ पे गाड़ी चलाना बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। साथ में यहाँ पे हर एक कमर्शियल व्हीकल ड्राइवर को आगे देखना चाहिए, आगे बढ़ने से पहले कि आगे की स्थिति कैसे है। साथ में यहाँ पे बिल्कुल भी पैनिक नहीं करना चाहिए। और जैसे कि मैंने यहाँ पे स्टेप्स डिस्कस करे कि यहाँ पे रिवर वैली यानी कि नदी के पास और यहाँ पे जो भी गहराई वाले इलाके यानी कि लोअर एरिया में गाड़ी चलाना आप यहाँ पे अवॉइड करें। और अगला पॉइंट यहाँ पे आता है कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे पावर का, ब्रेक का या फिर व्हील स्पिन करने से बचे, क्योंकि आप जिस लाइन में हैं उस लाइन से आप दूर होकर दूसरी लाइन यानी कि लेफ्ट लाइन में आ जाएंगे। और जब भी यहाँ पे लैंडस्लाइड होता है, जब यहाँ पे पत्थर गिरता है, तो वहाँ का जो एरिया है वो कमज़ोर हो जाता है, जिस वजह से उस एरिया का बहुत बड़ा हिस्सा एक ही बारे में गिरने का डर रहता है। तो वो बहुत ज़्यादा खतरनाक स्थिति हो जाती है, इस चीज़ का भी आपने ध्यान रखना है। और अगला पॉइंट यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपने यहाँ पे एक्सीडेंट को टालना है या फिर रोकना है ताकि एक्सीडेंट ना हो, तो यहाँ पे आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। सबसे पहले जो यहाँ पे बिजली से चलने वाली जितनी भी चीज़ें हैं उनको आप बंद कर दें। अपने वाहन की खिड़कियाँ जितनी हैं उनको बंद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि मिट्टी ना आए, कोई छोटे मोटे पत्थर भी अंदर ना आए। स्टीयरिंग व्हील पर अपनी पकड़ बनाकर रखना भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पे एकदम से आपको राइट टर्न या फिर लेफ्ट टर्न करना पड़ सकता है। साथ में यहाँ पे अगर आप आगे देख रहे हैं कि आगे स्थिति सही है तो यहाँ पे आपको आगे बढ़ते रहना चाहिए बिना रुके। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप्स आपको फॉलो करने चाहिए। और अगला पॉइंट यहाँ पे आ जाता है, दूसरे वाहनों को जाने की जगह ज़रूर दें। लैंडस्लाइड जैसी स्थिति में यहाँ पे ट्रैफिक जाम होना बहुत ज़्यादा खतरनाक है, आपके लिए नहीं हर किसी के लिए बहुत ज़्यादा ही खतरनाक है। तो जब भी आप यहाँ पे ऐसी सिचुएशन में गाड़ी चला रहे हैं तो ज़रूर यहाँ पे आप देखें कि एक जो लेन है वो आप खाली रखें ऑपोजिट साइड से ट्रैफिक आने के लिए, ताकि उनको भी यहाँ पे ड्राइविंग की जगह मिल सके। ये बहुत बेसिक पॉइंट है लेकिन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये पॉइंट। इसके साथ ही अपनी गाड़ी को यहाँ पे बिल्कुल मिडल में चलाएं यानी कि बीच में चलाएं। पहाड़ों या फिर घाटी के नज़दीक वाहन चलाना बहुत ज़्यादा यहाँ पे खतरनाक है। पहाड़ों के पास इसलिए खतरनाक है क्योंकि कोई भी यहाँ पे पत्थर यहाँ पे एकदम से पहाड़ से गिरेगा तो सबसे ज़्यादा खतरा यहीं पर आपको रहेगा। और गहराई यानी कि घाटी के पास आप चलाएंगे तो वहाँ पे क्या होता है, जब भी यहाँ पे कोई पत्थर गिरता है तो वो हिस्सा यहाँ पे कमज़ोर हो जाता है और उसका यहाँ पे पूरा हिस्सा नीचे घाटी में गिरने का यहाँ पे चांस बना रहता है, तो वहाँ पे भी चलाना बहुत ज़्यादा खतरनाक है।
और जब भी आप यहाँ पे गाड़ी चलाएँ तो ट्राई करें कि जहाँ पे भी भारी व्हीकल के ट्रेडमार्क है, वहाँ पे आप गाड़ी चलाएँ। तो भारी व्हीकल अपने यहाँ पे टायर के निशान छोड़ जाती है, उन पर आप ड्राइविंग करने का प्रयास करेंगे क्योंकि वहाँ पे जो मिट्टी है वो फर्म है, यानी कि कठोर दी गई है तो वेट वहाँ पे अच्छा सपोर्ट कर सकती है और वहाँ पे कोई भी आपको स्लिपरी नहीं मिलेगी और वहाँ पे आपको एक संतुष्टि मिलेगी कि इस ज़मीन के ढहने का कोई भी चांस नहीं है। लेकिन यहाँ पे अगर आपकी गाड़ी में ग्राउंड क्लियरेंस कम है तो यहाँ पे आप चलाना अवॉइड करें, क्योंकि यहाँ पे जो रास्ते में आपको ईंट पत्थर मिल जाएंगे वो नीचे का हिस्सा खुरच देंगे, तो ये चीज़ का भी आपने ध्यान रखना है। अगला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आपकी लाइफ सेवर यहाँ पे प्रूव हो सकता है, वो है इलाकों में सुपरवाइज़र के आदेश माने। तो इनसे ज़्यादा एक्सपर्ट इन इलाकों में कोई भी नहीं होता। इनको पहाड़ों के बारे में जितना ज्ञान होता है, उन्हें पता है कि कब यहाँ पे पत्थर फिसलेगा, कब नहीं फिसलेगा। उन्हें पता है कि यहाँ पे ड्राइविंग कब करनी चाहिए, कब नहीं करनी चाहिए। तो वो यहाँ पे आदेश देते हैं कि आप यहाँ पे ड्राइव करें, तो आपको बिना सोचे समझे, बिना यहाँ पे पत्थरों की चिंता किए कि वो गिरेंगे या फिर नहीं, आपको ड्राइव करनी चाहिए, क्योंकि उनसे बढ़िया यहाँ पे आपको कोई भी गाइड नहीं मिलेगा जो कि बता सके कि अब आपको क्या करना है अगला स्टेप। और जब भी आप ऐसे लैंडस्लाइड वाले एरिया में जा रहे हैं तो आपका ये एक कर्तव्य बनता है कि आप बहुत सारी जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं वो आप अपनी गाड़ी में ज़रूर रख लें। जैसे कि यहाँ पे मजबूत लकड़ी का तख्ता, क्रो बार, जैक, तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा काम आती है, जिस वजह से आपकी गाड़ी अगर यहाँ पे कहीं अटक जाती है, कहीं मिट्टी में अटक जाती है, तो वहाँ पे वो काम आती है ताकि आप फटाफट से वहाँ पे गाड़ी को निकाल सके। नहीं तो आपको पता नहीं रहेगा कि कितने घंटों तक आप वहाँ पे अटके रहें और बहुत ज़्यादा खतरनाक ये सिचुएशन हो सकती है आपके लिए भी और बाकी जो गाड़ियाँ हैं, क्योंकि ये जाम भी लगा सकती है। और आखिरी पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसको हम कभी-कभी इग्नोर कर देते हैं। तो ऐसे पहाड़ी इलाकों और लैंडस्लाइड वाले एरिया में हम वही गाड़ी लेके जाएं जिनमें आपको पावर अच्छी मिल जाती है, टॉर्क अच्छा मिल जाता है और ऐसी परिस्थितियों में गाड़ी चलाने के लिए अच्छी टेक्नोलॉजिकल फीचर्स भी मिल जाते हैं। उनमें से यहाँ पे आते हैं टाटा प्राइमा सीरीज़ और टाटा सिग्ना सीरीज़। जैसे कि अगर हम यहाँ पे बात करें तो टाटा मोटर्स की जो सिग्ना रेंज यानी कि सिग्ना में जितने भी ट्रक्स हैं तो वहाँ पे आपको पावर और टॉर्क बहुत अच्छी मिल जाती है और ज़बरदस्त यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है, तो अच्छा यहाँ पे लोड कैरी कर सकते हैं और सुरक्षा के साथ ऐसे एरियाज़ में आप चला सकते हैं गाड़ी को। साथ में टाटा प्राइमा पचपन सौ तीस डॉट एस में इसी से रिलेटेड एक फीचर दिया गया है जो है हिल स्टार्ट असिस्ट। तो यहाँ पे आपको मुश्किल से मुश्किल चढ़ाई पे चढ़ना हो तो कोई भी यहाँ पे आपको इस फीचर्स के साथ दिक्कत नहीं होने वाली। और भी जो इससे रिलेटेड बाकी जानकारी है वो आप चेक कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है उसमें बहुत सारी जानकारी आपको मिलेगी। तो ये थी कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स अगर आप यहाँ पे ड्राइव कर रहे हैं कुछ ऐसे इलाकों में या फिर लैंडस्लाइड वाली स्थिति में, तो आपको इन टिप्स को ज़रूर फॉलो करना चाहिए। इस वीडियो को आप शेयर करें, सेव करें और ऐसे हम इन्फॉर्मेटिव और भी वीडियोस लाते रहते हैं, तो उसके लिए आप यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और, और भी इंपॉर्टेंट जो यहाँ पे लिंक्स दिए गए हैं और भी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वो भी ज़रूर चेक करें।